जय माता दी दोस्तों, Astrology aur Vastu Gyan YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदाई बनाने में ज्योतिष शास्त्र का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की दैनिक दिनचर्या को सफल बनाने के लिए हमारे दैनिक राशिफल के बारे में पता होना चाहिए। तो आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं मेष राशि वालों का 11 और 12 दिसंबर 2021 का दैनिक राशिफल कैसे रहेंगे आपके ये आने वाले दो दिन। चलिए जानते हैं। अपने जीवन में नकारात्मकता लाने वाले लोगों से दूर रहें। आपको यह जानकर अचरज होगा कि जिसे आप अपना हमराज समझते थे वही आपके बारे में उलटी सीधी बातें फैला रहा है। ऐसे लोगों से सावधान रहें, उन्हें अपने दिलो दिमाग में जगह ना दें। कोई नजदीकी दोस्त आपका साथ देगा, यह दोस्त आपका जीवन साथी या माता पिता भी हो सकते हैं। आज आपको आराम करने की जरूरत है, लेकिन इसका यह मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप पूरा दिन सोफे पर लेटे हुए जंक फूड खाते रहें। आपको आराम के लिए कुछ रिलैक्स करने वाली तकनीकों का अभ्यास करना चाहिए या किसी प्रोफेशनल से मसाज करवानी चाहिए। अपने खाने का ध्यान रखें। आपको जंक फूड पसंद तो बहुत है, लेकिन वे आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं। आपको अपने स्वास्थ्य का और बारीकी से ध्यान रखना होगा। आप अपने पार्टनर की किसी काम भाव भंगिमा से आश्चर्यचकित रह जाएंगे। अगर आप अंतरंग डिनर आदि पर जाते रहे हैं तो आज भी ऐसे ही एक मजेदार लेकिन पारिवारिक डिनर पर जा सकते हैं जिसमें सारे परिवार को एक साथ होने का मौका मिल सकता है। अगर आप सिंगल हैं तो इस काम भाव भंगिमा से आपको उनके बारे में नई बातें जाने और इसके आधार पर भविष्य का फैसला लेने में मदद मिलेगी। आप कुछ दिनों से निर्णय नहीं ले पा रहे थे, जिसका असर आपके व्यवहार में भी झलक रहा था, पर ये समय ये सब बातें छोड़कर कुछ कर दिखाने का समय है और साथ ही साथ अपने इस व्यवहार को बदलने का भी। आप बिना भयभीत हुए निर्णय लिए जो कि आपके भविष्य के लिए अच्छा साबित हो। आप किसी अच्छे जानकार से भी अपने पैसे और अपने पेशे से संबंधित सुझाव ले सकते हैं जो कि आज फायदेमंद साबित होगा। अपने कामकाज के बारे में गंभीरता से विचार करें। आपको दूसरों की सलाह पर ध्यान देना होगा। नए लोगों से मुलाकात होने से आपको कुछ फायदे हो सकते हैं। शिक्षा, बिजनेस, नौकरी या महत्वपूर्ण कागजात से जुड़ी यात्रा हो सकती है। यात्रा के दौरान ही कई नई बातें आपको पता चल सकती है। विवाह संबंधी चर्चा हो सकता है। किसी सकारात्मक व्यक्ति से आपकी लंबी बात होगी। दोस्तों के साथ शाम अच्छी रहेगी, लेकिन ज्यादा खाने से बचें क्योंकि यह आपकी अगली सुबह खराब कर सकती है। प्रॉपर्टी से जुड़े लेन देन पूरे होंगे और लाभ पहुंचाएंगे। गलत बातों को गलत वक्त पर कहने से बचें। जिन्हें आप चाहते हैं उनका दिल दुखाने से बचें। व्यक्तिगत संबंध संवेदनशील और नाजुक रहेंगे। अगर आप दफ्तर में सोशल मीडिया का ज्यादा उपयोग करेंगे तो आज पकड़े भी जा सकते हैं। अगर आज आप यात्रा कर रहे हैं तो आपको अपने सामान की अतिरिक्त सुरक्षा करने की जरूरत है।
जीवन साथी की वजह से आपको अनमने ढंग से बाहर जाना पड़ सकता है, जो बाद में आपकी झलाहट की वजह बनेगा। आपको वो आर्थिक समृद्धि प्राप्त होगी जो आप लंबे समय से चाह रहे थे। विदेशी व्यापार और संबंधों की भी संभावना है। दिलचस्प लोगों से मुलाकात होगी। सही समय आने पर यह संपर्क आपकी उन्नति में बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। प्रतिष्ठा और पदोन्नति में एकदम उतार या चढ़ाव या अधिकारियों के साथ बहुत नजदीकी या मतभेद का सामना कर सकते हैं। परिवार के मुद्दों पर ध्यान दें और इस समय चल रहे मतभेदों को हल करने के लिए मेहनत करें। मार्गदर्शन और शांति के लिए आध्यात्मिकता का सहारा लें। आपका पति पत्नी या कानूनी साथी तनावपूर्ण हो सकता है। अव्यवस्था, समझ में कमी और अन्य परेशानियां उनके लिए एक संकेत है। आपके पार्टनर के परिवार में मृत्यु या कोई बड़ा संकट का समय आ सकता है। आप अपने सहयोगियों पर बहुत अधिक निर्भर हैं और उनके साथ अक्सर बातचीत करना चाहते हैं और आपका यह निर्भर रहने का स्वभाव आपको अस्पष्ट बना सकता है। अभी आप चरम स्थितियां जैसे अधिक मोटे होना या बहुत अधिक वजन कम होने का सामना कर सकते हैं। आज के दिन कई बार आपको ऐसा लगेगा कि काम करने में मन नहीं लग रहा है, लेकिन कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचना चाहिए। आपको एक बात का ख्याल रखना होगा कि टीम में विभिन्न तरीके के सहयोगी होंगे, सबकी कुंडली अलग है तो हो सकता है कि वे आपके मन मुताबिक बात न करें। जब भी कई ग्रहों का प्रभाव या सहयोग मिलता है तो सभी ग्रहों के गुण भी प्राप्त होते हैं। व्यापार में अच्छी उन्नति के मार्ग खुलते दिखाई देंगे। स्वास्थ्य में अपने पैरों की केयर करें, जिसमें खास तौर से अपनी जांघ की देखभाल अवश्य करें। घर परिवार और समाज को लेकर काफी व्यस्तता रहेगी। आज का दिन पूरी तरह आपके पक्ष में नहीं है। आज आपका अपनी नियमित दिनचर्या में जरा भी मन नहीं लगेगा। आज आपको परेशान करने वाली कुछ स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। आपको अपनी किसी पुरानी गलती के लिए जवाब देना होगा। हो सकता है कि आपका जीवन साथी या आपका बिजनेस पार्टनर ही आपसे इस बारे में कोई प्रश्न पूछे जिसका कोई उत्तर देने में आपको घबराहट महसूस हो। हो सकता है कि किसी रिश्तेदार या दोस्त के साथ कुछ कठिन मसलों पर कठिन बातचीत हो। दूसरों के मामलों में हस्तक्षेप न करें। अपने निजी संबंधों के दायरे में आने वाली कठिनाइयों से अपना मन हटाने के लिए आप थोड़ी महंगी किस्म की खरीदारी कर सकते हैं। यह शायद पूरी तरह से सहज होगा। किसी नए व्यक्ति से परिचय होगा, यात्रा हो सकती है। आज आपके मन में अपने प्रेमी या जीवन साथी के लिए रोमांटिक भावनाएं होंगी, लेकिन आपके साथी के मन में आपको लेकर कुछ सवाल होंगे। साथ में समय बिताने का आपका इरादा इस अनबन के कारण प्रभावित होगा। आज आपकी पैसों की स्थिति संतोषजनक रहेगी, लेकिन आज आप अंधाधुंध खर्च कर सकते हैं। नौकरी में आज आपको अच्छी सफलता और अपने साथियों का समर्थन मिलेगा।
हालांकि अधिकारियों का रवैया निराशाजनक रहेगा। आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज आप में बहुत ऊर्जा रहेगी। स्वास्थ्य पर मौसम का प्रभाव पड़ सकता है, थोड़े सावधान रहें। आज विद्यार्थियों पर पढ़ाई का बहुत दबाव रहेगा। आपको अपनी मेहनत और परिणामों से निराशा हो सकती है। आत्मविश्वास बनाए रखें। इस राशि वाले लोग आर्थिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आपके द्वारा किए गए किसी नए कार्य का अच्छा नतीजा मिलेगा। यह सप्ताह आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। इस सप्ताह के बीच में आपके रोजगार में वृद्धि होगी, व्यापार में विस्तार हो सकता है, आपके कामकाज में सुधार आने के योग बन रहे हैं। इस सप्ताह के आखिरी में आपको धन लाभ मिल सकता है। आपके जो भी अधूरे रुके हुए कार्य हैं वे सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको अपने करियर में तरक्की हासिल करने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। लाभ की दृष्टि से यह सप्ताह बहुत ही बेहतर साबित होगा। आपके कामकाज की प्रशंसा हो सकती है। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। मेष राशि वाले आज सकारात्मकता रखें। कानून से संबंधित मामलों में फैसला आपके पक्ष में होगा। आज छोटी बात भी कहीं बड़ा रूप न ले ले, इसलिए लापरवाही न करें। जो व्यक्ति कला और लेखन से जुड़े हुए हैं उनके लिए पहला दिन बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। पैसों के हर मामले पर आप बारीकी से विचार कर लें। आवश्यक निर्णय सोच समझ कर करें। आज आप अपने परिवार के साथ समय बिता पाएंगे। इससे उन्हें आपके बारे में अच्छा लगेगा और उनके प्रति आपकी निष्ठा भी प्रतीत होगी। विशेष रूप से यह जरूरी है क्योंकि आपने कई दिनों से उनके लिए समय नहीं निकाला है। आप अपने मति भ्रम करने वाले ख्यालों तथा बुरे सपनों में उलझे हुए थे। आज आपको किसी ज्ञानी व्यक्ति से इस विषय पर मार्गदर्शन मिलेगा जो आपको इन बातों से बाहर आने में मदद करेगा। छोटे लोगों के साथ साथ आपके जीवन साथी के द्वारा लाई गई समस्याओं को हल करने की आपकी योग्यता आपको उनका प्रिय बनाएगी। वे आपके प्रति अधिक प्रेमी होंगे। आप काम में व्यस्त होने के बावजूद आज आप आपके प्रिय व्यक्ति के साथ कुछ पल बिताएंगे। यह समय आपका रिश्ता अधिक दृढ़ करने में सहायक होगा और बहुत प्रेम करने की वजह से आप इसके लिए समय निकाल पाएंगे। आपके लिए आज का दिन बहुत लाभदायक रहेगा। आमदनी में बढ़ोतरी होगी, जैसे आपका मनोबल भी बढ़ेगा। कार्यक्षेत्र में अच्छे संबंध बनाकर रखने से आपको लाभ मिलेगा। भाग्य का साथ आपको मिल सकता है। हालांकि पिताजी से दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। भाई बहनों से संबंध खराब हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन ठीक ठाक रहेगा। लव लाइफ के लिए आज का दिन उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। आपके लिए आज का दिन बहुत लाभदायक रहेगा। आमदनी में बढ़ोतरी होगी, जैसे आपका मनोबल भी बढ़ेगा। कार्य क्षेत्र में अच्छे संबंध बनाकर रखने से आपको लाभ मिलेगा। भाग्य का साथ आपको मिल सकता है। हालांकि पिताजी से दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। भाई बहनों से संबंध खराब हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन ठीक ठाक रहेगा। लव लाइफ के लिए आज का दिन उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। आज का दिन बहुत लाभदायक रहेगा। आपको भाग्य का साथ मिल सकता है। आपका मनोबल बढ़ा रहेगा। आमदनी में बढ़ोतरी होगी। कार्य क्षेत्र में अच्छे संबंध बनाकर रखने से आपको लाभ मिलेगा। भाई बहनों से संबंध खराब हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन ठीक ठाक रहेगा। लव लाइफ में दिन उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। व्यवसाय करने वाले लोग अपनी सफलता से खुश रहेंगे। धन का आगमन होगा। जॉब में संघर्ष की संभावना रहेगी। छात्र शिक्षा में सफल रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में खुशी बनी रहेगी। प्रेम में संवाद बनाए रखें। नेत्र विकार से कष्ट संभव है। विहंगों को दाना पानी दें। लाल रंग शुभ है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना मेष राशि वालों का 11 और 12 दिसंबर 2021 का दैनिक राशिफल। दोस्तों, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हमारे इस Astrology aur Vastu Gyan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको मिल सके हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले। धन्यवाद।